हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 17 जनवरी 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 17 जनवरी 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। और साथ ही हम जानेंगे स्टैटिक Gk के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में भी। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 16 जनवरी। तो हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस ये 16 जनवरी को मनाया गया है। 16 जनवरी स्टार्टअप इंडिया का स्थापना दिवस राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह आयोजन 2022 से मनाया जा रहा है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पिछले साल स्टार्टअप्स को नए भारत की रीढ़ बताते हुए इसकी घोषणा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 लाख से कम आबादी वाले किस शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का प्रथम पुरस्कार दिया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सासवड़। तो 1 लाख से कम आबादी वाले सासवड़ शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का प्रथम पुरस्कार दिया गया है। 1 लाख से कम आबादी वाले शहर में रैंकिंग की बात करें तो महाराष्ट्र का जो सासवड़ है ये पहले स्थान पर है, छत्तीसगढ़ का पाटन जो है वो दूसरे स्थान पर है, लोनावाला महाराष्ट्र का जो शहर है वो तीसरे स्थान पर है, कराड़ चौथे स्थान पर और महाराष्ट्र का पंचगनी ये पांचवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव जनवरी 2024 में आयोजित किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। तो राजस्थान राज्य में 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव जनवरी 2024 में आयोजित किया गया।
राजस्थान के बीकानेर में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव 12 से 14 जनवरी 2024 तक आयोजित हुआ। तीन दिवसीय ऊंट उत्सव में ऊंट दौड़, घुड़दौड़, Bikaner carnival, classical forms of arts, celebrity nights और अग्नि नृत्य समेत स्थानीय कला और सांस्कृतिक के रंगों से सराबोर कार्यक्रम देखने को मिले। अब बात करें राजस्थान राज्य की, तो यहाँ की राजधानी जयपुर है। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं भजनलाल शर्मा और राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य नागरिक संहिता को लागू करने वाला भारत का तीसरा राज्य कौन सा बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी असम। तो सामान्य नागरिक संहिता को लागू करने वाला भारत का तीसरा राज्य असम बना है। गोवा एवं उत्तराखंड के बाद असम सामान्य नागरिक संहिता को लागू करने वाला भारत का तीसरा राज्य बना है। असम के मुख्यमंत्री जी के द्वारा असम के जनजातीय क्षेत्रों को छोड़कर संपूर्ण राज्य में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में उल्लिखित सामान्य नागरिक संहिता को लागू किया जाएगा। अब बात करें असम राज्य की, असम की राजधानी दिसपुर है। मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा हैं और राज्यपाल हैं वहाँ के गुलाब चंद कटारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जापान देश के तटरक्षक बल ने कहाँ पर पाँच दिवसीय संयुक्त अभ्यास किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी चेन्नई। तो अपने देश भारत और जापान के तटरक्षक बल ने चेन्नई में पाँच दिवसीय संयुक्त अभ्यास किया है। भारतीय तटरक्षक बल और जापान तटरक्षक बल ने दोनों देशों के बीच पाँच दिवसीय अभ्यास के हिस्से के रूप में चेन्नई के तट पर एक संयुक्त अभ्यास आयोजित किया। यह अभ्यास 2006 में हस्ताक्षरित दोनों देशों के बीच सहयोग ज्ञापन के अनुरूप आयोजित किया गया था, जिसमें दोनों देश दोनों तटरक्षकों के बीच यात्राओं, वार्षिक संयुक्त अभ्यास, प्रशिक्षण आदान प्रदान, कार्यशालाओं और सेमिनारों सहित बातचीत को बढ़ावा देने पर सहमत हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में दुर्लभ तिब्बती भूरे भालू पाए गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सिक्किम। तो अभी हाल ही में सिक्किम राज्य में दुर्लभ तिब्बती भूरे भालू पाए गए हैं। सिक्किम में पहली बार दुर्लभ तिब्बती भूरा भालू नजर आया है। भूरे भालू की तस्वीरें सिक्किम वन विभाग द्वारा लगाए गए कैमरे में कैद हो गई हैं और कैमरे में कैद हुए तिब्बती भालू की पीले रंग की दुपट्टे जैसी कॉलर दिखाई दी है। इस खोज से इस जानवर की डाइवर्सिटी के बारे में और जानकारी मिल सकेगी। अब बात करें सिक्किम राज्य की, तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। राज्यपाल हैं यहाँ के लक्ष्मण आचार्य और मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और मालदीव के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की बैठक, पहली बैठक कहाँ संपन्न हुई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, माले। तो हाल ही में भारत और मालदीव के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की पहली बैठक ये माले में संपन्न हुई है। भारत और मालदीव के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की पहली बैठक माले में संपन्न हुई। विदेश मंत्रालय ने एक बयान में बताया कि बैठक में विस्तृत मुद्दों पर चर्चा हुई। इसमें भागीदारी बढ़ाने और जारी विकास सहयोग परियोजनाओं को तेजी से लागू करने के लिए कदम उठाने पर द्विपक्षीय सहयोग शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 22 जनवरी राम मंदिर उद्घाटन पर हिंदू धर्मावलंबियों को दो घंटे की छुट्टी देने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, मॉरिशस। तो मॉरिशस देश ने 22 जनवरी को राम मंदिर उद्घाटन पर हिंदू धर्मावलंबियों को दो घंटे की छुट्टी देने की घोषणा की है। राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के मॉरिशस सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के भव्य उद्घाटन समारोह के दिन हिंदू धर्मावलंबियों के लिए दोपहर दो बजे से दो घंटे की विशेष छुट्टी देने की घोषणा की है। अब बात करें मॉरिशस देश की, तो मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस है, मुद्रा है वहाँ की मॉरिशस रुपया और प्रधानमंत्री हैं प्रविंद जगन्नाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी आईएनसी ने किस राज्य के थौबल जिले से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, मणिपुर। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मणिपुर राज्य के थौबल जिले से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू की है। यह यात्रा देश के पंद्रह राज्यों के 110 जिलों से होकर गुजरेगी। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने प्रेस वार्ता में बताया कि इस यात्रा का उद्देश्य डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर जी के विचारों का प्रसार करना है। मणिपुर जो राज्य है इसकी राजधानी इम्फाल है। मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं वहाँ की अनुसुईया उइके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा लिखित Gandhi a life in three campaigns नामक पुस्तक का अनावरण किया गया है? तो एम जे अकबर और के नटवर सिंह हैं, इन दोनों के ही द्वारा Gandhi a life in three campaigns नामक पुस्तक का अनावरण किया गया है। प्रसिद्ध लेखक एम जे अकबर ने सहलेखक के नटवर सिंह के साथ Gandhi a life in three campaigns नामक एक नई पुस्तक लॉन्च की और यह पुस्तक महात्मा गांधी के जीवन और संघर्षों पर प्रकाश डालती है। विशेष रूप से उनके नेतृत्व वाले तीन महत्वपूर्ण जन अभियानों पर ध्यान केंद्रित करती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियल मैड्रिड ने किसको हराकर स्पेनिश सुपर कप 2024 जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए बार्सिलोना। तो रियल मैड्रिड ने बार्सिलोना को हराकर स्पेनिश सुपर कप 2024 जीता है। विनीशियस जूनियर की हैट्रिक की मदद से रियल मैड्रिड ने सऊदी अरब में खेले गए मैच में अपने चिर प्रतिद्वंदी बार्सिलोना को चार एक से हराकर Spanish super cup football tournament का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 150 मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए रोहित शर्मा। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 150 मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर रोहित शर्मा बने हैं। भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक और उपलब्धि हासिल करते हुए 150 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर बन गए हैं। रोहित ने यह उपलब्धि होलकर क्रिकेट स्टेडियम में अफगानिस्तान के खिलाफ हासिल की और रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों में से एक हैं। उन्होंने 150 मैचों में तीन हज़ार आठ सौ तिरपन रन बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले multi sports beach games the beach games 2024 में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। तो भारत के पहले multi sports beach games the beach games 2024 में मध्य प्रदेश राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। मध्य प्रदेश ने सात स्वर्ण सहित कुल 18 पदकों के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया। इस उपलब्धि ने न केवल मध्य प्रदेश के दल की खेल क्षमता को दिखलाया, बल्कि इस राज्य के भीतर विकसित हो रही प्रतिभाओं की गहराई को भी सामने रखा। अब बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, मुख्यमंत्री मोहन यादव हैं और राज्यपाल हैं मंगूभाई छगनभाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने ज्वालामुखी फटने के बाद आपातकाल की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी आइसलैंड। तो अभी हाल ही में आइसलैंड देश ने ज्वालामुखी फटने के बाद आपातकाल की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वनडे इंटरनेशनल मैच में सबसे तेज सात विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी वानिंदु हसरंगा। तो किसी वनडे इंटरनेशनल मैच में सबसे तेज सात विकेट लेने वाले गेंदबाज वानिंदु हसरंगा बने हैं।
श्रीलंकाई लेग स्पिनर वानिंदु हसरंगा ने जिम्बाब्वे के खिलाफ अपने करियर का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए 19 रन देकर सात विकेट हासिल किए। इसके साथ ही वह वनडे इंटरनेशनल में सबसे तेज सात विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं और हसरंगा ने महज 35 गेंदों में सात विकेट हासिल किए थे। अब स्टैटिक Gk को देखें सो साइलेंट वैली प्रोजेक्ट ये केरल राज्य में है। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष है। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। खजुराहो के मंदिर का निर्माण नागर शैली में किया गया है। नियाग्रा जलप्रपात यूएस और कनाडा के बीच स्थित है। The voice of the heart Mrinalini Sarabhai की आत्मकथा है। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क शहर में है। भारत का सबसे छोटा राज्य गोवा है। भारत का सबसे ऊंचा बांध टेहरी बांध है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद का पेड़ है। आगरा शहर यमुना नदी के तट पर स्थित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता के अंत का वर्णन किया गया है और भारत का राजचिन्ह सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के ऊपर निर्मित शीश की अनुकृति है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष बनने वाले प्रथम भारतीय नागरिक डॉक्टर नागेंद्र सिंह हैं। अब कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में C N N news eighteen Indian of the year award किसने जीता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी शाहरुख खान। तो अभी हाल ही में C N N news eighteen Indian of the year award ये शाहरुख खान ने जीता है और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में लाई चिंग ते ये किस देश में तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।